Hello friends, welcome to the study power इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टाइपिंग टेस्ट एबुक के बारे में जो कि LDC and DEO पोस्ट के लिए है SSC दौरा कंड़र की जाने वाली CHSL याने Combined Hair Secondary Level का SSC दौरा कंड़र किया जाने वाला Skill Test Examination के बारे में हम लोग डेटिल में यहाँ पर देखने वाले है जो कि आपका आने वाले समय में Examination कंड़र किया जाएगा SSC के दौरा ठीके तो यहाँ पर यह यह e-book है By the Study Power SSC CHSL के लिए यहाँ पर अगर content के अगर हम लोग बात करेंगे तो previous year typing test passages आपको यहाँ पर मिल जाएगे Typing rules CHSL most expected typing passage आपको मिल जाएगे 30 typing passages जिसमें include किये गए है और selection process यहाँ पर मिल जाएगा Detail में आपको यहाँ बताया गया है कि किस तरीके का यह e-book है कितनी speed यहाँ पर required है Half mistake क्या होगी, Full mistake क्या होगी यह detail में हम लोग यहाँ पर देखने वाले ठीक है और इसके अलावा previous year question आपको किस तरीके के पूचे गए है passage में और किस तरीके के typing के passage आपको examination में देखने को मिल सकते है उसी बारे में हम लोग यहाँ पर बात करने वाले ठीक है, SSC CHSL का tier 3 examination होता है जो की होता है skill test examination जहाँ पर आपको data entry operator के लिए याने data entry typing speed आपको होना चाहिए 8000 की depression per hour on computer और typing test के लिए आपको दिया जाता है 10 minutes का जहाँ पर आपको time दिया जाता है ठीक है तो detail में हम लोग देखेंगे ebook के बारे में, अगर आप यह ebook अगर डाउनलोड करना चाहते हो तो description box में आपको link मिल जाएगी वहाँ पर click करके आप एक website पर आ जाओगे और एक छोटी से amount पे करके जो है आप इस ebook को डाउनलोड कर सकते हो इस ebook को अलग-अलग part में divide किया गया है जैसे कि part 1, part 2, part 3, part 4 and part 5 तो यहाँ पर आप जैसे कि देख पाओगे nature of mistake full mistake किसे कहा जाता है, half mistake किसे कहा जाता है the following errors are treated as full mistake for every omission of word or figure अगर आप कोई word को या फिर को फिगर को अगर आप गलत entry करते हो तो उसे जो है full mistake कहा जाएगा for every substitution of wrong word or figure अगर आप कोई word को substitute कर देते हो यानि उस word के बदले अगर आप कोई और word अगर type करते हो तो उसे कहा जाएगा full mistake next जो full mistake कहा जाएगा आपका for every addition of a word अगर आप कोई add करते हो अपने तरब से कोई word या कोई figure तो उसे भी यहाँ पे full mistake कहा जाएगा तो यहाँ पे आपको जो passage दिया जाएगा उसी को आपको copy करना होता है जो passage आपको दिया जाता है examination में वोही passage को आपको जो है type करना होता है इसके अलावा आपको उस word के बदले किसी और word को type करने की ज़रुवत नहीं है या फिर अपने तरब से कोई word add करने के यहाँ पे आपको बिल्कुल भी ज़रुवत नहीं है half mistake को समझ लेते हैं the following errors are treated as half mistakes spacing error अगर आप spacing error करते हो अगर दो word के बिच में अगर space दिया हुआ है अगर आप उस space type नहीं करते हो या space bar अगर use नहीं करते हो तब भी उसको spacing error कहा जाएगा अगर आप extra space देते हो तो वो भी spacing error में count होगा for every spelling error committed by way of repetition अगर किसी word को या फिर किसी spelling को अगर आप गलट type करते हो repeat कर देते हो उस alphabet को तो उसे कहा जाएगा या आप हाफ mistake next is wrong capitalization याई wrong use of capital letter for small letter and vice versa अगर को word दिया हुआ है capital form में और आप उस word को small में अगर type करते हो तो उसे कहा जाएगा half mistake तो इस तरीके से काफ़ी सारी rules या पर दिये गए है part 4 में पर आपको या पर total rule या पर समझा के दिया हुआ है कि किस तरीके का आपका typing test skill test होने जा रहा है data interest skill test आपका किस तरीके से होगा और typing test आपका किस तरीके से होगा वो detail अगर आपको जानना है तो ये e-book आपको totally पढ़ना होगा 76 number of pages या पर दिये गए है या पर key depression क्या होता है किसे count किया जाएगा key depression में ये सारी detail यहाँ पर देखनों के मिलेगी तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा और जैसे कि आप देख पाओगे यहाँ पर कितने word counts की गए है वो भी आपको यहाँ पर detail में देखने को मिलेंगे जैसे कि आप अपने screen पर देख पा रहोंगे data interest skill test का scan paper sheet यहाँ आपको मिल जाता है scan examination paper आपको यहाँ पर मिल जाता है जो कि आपको examination में पूछा गया हुआ था ठीके तो एक बारे आप इसे analyze कर सकते हो अगर आपका skill test examination है tier 3 अगर आपका examination है SSC दोरा conduct जो कर रह जाता है तो वो candidate जो है इस ebook को download कर सकते है description box में आपको link मिल जाएगी वहाँ click करके आप इस file को download कर सकते हो इसके अलाव अगर आपके कुछ doubts होंगे कुछ पूछना होगा तो आप comment box में comment करके पूछ सकते हो thank you very much guys for watching the video please like करिए इस video को share करिए अपने friends दो और आपको channel को जरूर से subscribe कर देना है thank you very much guys